Welcome to Red Tech Channel, a new way to learn.
तो आज हम the physics of radiology and imaging में एट्थ यूनिट के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे Computed एंड digital radiography. ये हमारे जो है लास्ट पार्ट है इस एट्थ यूनिट का। इसमें हम picture archiving and communication system यानी कि PACS के बारे में डिस्कस करेंगे। सो लेट्स बिगिन। तो आज हम जानेंगे picture archiving and communication system यानी कि PACS के बारे में। PACS सिस्टम जो है, PACS सिस्टम के माध्यम से जो है काफ़ी जो है रेवोल्यूशन आया है हमारी रेडियोलॉजी फील्ड में। इसके जो है फ़ायदे जो है आप देखेंगे इस वीडियो में पूरा अच्छे से और इसके बारे में अच्छे से जान जाएंगे। डेफिनेशन की बात करें तो PACS जो है एक डिजिटल स्टोरेज है, ये एक तरह से डिजिटल सॉल्यूशन है जो हमारी फिल्में होती हैं, मेडिकल इमेजेस हैं, उनको स्टोरेज करने का, ट्रांसमिट करने का और एक्सेस करने का। तो एक डिजिटल सॉल्यूशन निकाला गया PACS सिस्टम को इंट्रोड्यूस कर कर। तो यह इसकी डेफिनेशन है। PACS सिस्टम में क्या होता है, पर्पस है इसका कॉस्ट इफेक्टिव करना, यानी कि अगर आपकी जो इमेजेस है उसके अगर आपको one place to another place जो है शेयर करनी है इमेज, तो आपको जो है डुप्लीकेट प्रिंट भी निकालना पड़ सकता है। तो उस केस में जो है पर्पस हमारा कॉस्ट इफेक्टिव करना जो है आपका डुप्लीकेशन ऑफ जो है प्रिंटिंग जो है वो इसमें नहीं करनी पड़ेगी। तो जो आपका वर्क स्टेशन के माध्यम से ही वो आप इमेज को जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो PACS का पर्पस ये था हमारा बेसिकली। की फॉर्मेट की बात करें तो मैंने हर एक वीडियो में जो है इसके बारे में जिक्र किया है। डाइकॉम व्यूअर यानी कि जो डाइकॉम है digital imaging and communication in medicine, ये हमारा एक की फॉर्मेट है, स्टैंडर्ड की फॉर्मेट जो ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है यूजेज किया जाता है। जो भी हमारी डिजिटल इमेजेस हैं वो इसी के माध्यम से जो है वो देखी जा सकती हैं। हर किसी जो वर्क स्टेशन है उसमें जो है डाइकॉम व्यूअर इंस्टॉल्ड होता है, उसी सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो है हम इमेज को जो है स्टोरेज भी कर सकते हैं और सेंड भी कर सकते हैं। तो ये सब जो डिजिटल imaging है वो सब डाइकॉम के माध्यम से होती है। तो फॉर्मेट आपको पता चल गया। उसके बाद बात आती है कंपोनेंट की। तो कंपोनेंट में बेसिकली imaging डिवाइस जो है आपका वो कनेक्शन होना चाहिए नेटवर्क सिस्टम से। देन उसके बाद जो है वर्क स्टेशन जो है आपका और स्टोरेज कैपेसिटी जहां आपने स्टोर करना है। तो इसमें एक जो है वेब क्लाउड की तरह फॉर्मेशन किया जाता है और जो भी हमारा वर्क स्टेशन है उससे नेटवर्क के माध्यम से जो है कनेक्शन होता है और आप स्टोरेज से जो आपकी वर्क स्टेशन है उससे सेलेक्ट करके जो है PACS सिस्टम में जो है सेंड कर सकते हैं। आपके नेटवर्क लेवल पे जो है वेब क्लाउड की तरह कह सकते हैं, उसमें जो है सेव हो जाती है आपकी इंफॉर्मेशन जो आपकी इमेजेस हैं।
अब फंक्शन की बात करें तो जो डिजिटल ट्रांसमिशन है, यानी कि जो फिल्म का मैनुअल हैंडलिंग था उसको एलिमिनेट कर दिया गया है। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ जो फिल्म्स है वो काफ़ी हद तक जो है मिनिमाइज़ कर दी गई है PACS के आने से। उसके बाद बात करते हैं यूनिवर्सल फॉर्मेट की। तो यूनिवर्सल जो फॉर्मेट है डाइकॉम व्यूअर है, जैसे कि मैंने अभी बताया है, स्टैंडर्डाइज करने के लिए इमेज स्टोरेज को और ट्रांसफ़र को स्टैंडर्ड सेट किया है डाइकॉम व्यूअर से। रिमोट एक्सेस की बात करें तो इनेबल हो सकता है, बेसिकली डिस्टेंस एजुकेशन जो है इसी के माध्यम से जो है पॉसिबल हो पाती है। टेलीरेडियोलॉजी और बेसिकली इजी इंटीग्रेशन होता है हिस और रिस में। हिस होता है हमारा हॉस्पिटल इंफॉर्मेशन सिस्टम और रिस होता है हमारा आर आई एस यानी कि रेडियोलॉजी इंफॉर्मेशन सिस्टम। कई बार जो है रेडियोलॉजिस्ट जो है वो वर्क स्टेशन पर जो है इमेज को देखते हैं, देन वो फिजिशियन से जो है कंसल्ट करना चाहते हैं किसी भी जो है। अब एच आई एस और आर आई एस का जो रोल वो हॉस्पिटल लेवल पे जो है वो काफ़ी जो है अच्छे से PACS ने जो है सफल बनाया है। जैसे कि रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में एक जो रेडियोलॉजिस्ट है उसको कोई केस जो है डिस्कस करना है रिलेवेंट जो है कंसल्टेंट से या जो भी जो पेशेंट से रिलेटेड जो डॉक्टर है वो उसको ट्रीट कर रहा है, तो उस बारे में जो है वो PACS के माध्यम से जो है इमेज को एक्सेस करेगा अपने वर्क स्टेशन से। और रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में बैठा हुआ रेडियोलॉजिस्ट जो है वो उससे बेहतर तरीके से कन्वे कर पाएगा कि इमेज में कहाँ क्या प्रॉब्लम है और उसको समझा पाएगा। तो इसी के आधार पर जो है टाइम सेविंग भी होती है और बेसिकली हम जो है कन्वीनियंट होता है, इंटीग्रेशन होता है जो है। तो रिमोट एक्सेस में यही है कि आप जो है हॉस्पिटल लेवल में किसी भी डिपार्टमेंट में अगर कोई भी डॉक्टर है तो वो जो है रेडियोलॉजी की जो इमेजेस है उनको एक्सेस कर सकता है। तो PACS ने ये जो है पॉसिबल बनाया है, PACS के माध्यम से ये सब हो पा रहा है। उसके अलावा जो है टेली रेडियोलॉजी होती है। टेली रेडियोलॉजी मतलब ए प्लेस पर कोई हॉस्पिटल है और दूर कोई बी प्लेस पे जो है हॉस्पिटल है, उससे अगर जो है रिपोर्टिंग जो है ए हॉस्पिटल बी से करवा रहा है तो उस केस में जो है आप ए से बी पे सेंड कर सकते हैं इमेजेस को और उसके बाद जो है आपके पास रिपोर्टिंग आ जाएगी। तो टेली रेडियोलॉजी वह है, इसके बारे में आगे हम और जानेंगे। देन वर्क फ्लो मैनेजमेंट की बात करें तो जैसे कि मैंने अभी डिस्कस किया तो पेशेंट एग्जामिनेशन और रेडियोलॉजी जो प्रोसेस है वो काफ़ी आसान हो जाती है, एनहांस हो जाती है एफिशिएंसी पेशेंट की एग्जामिनेशन। कंसल्टेंट से जो है वो बेहतर तरीके से हम कन्वे कर पाते हैं रेडियोलॉजिस्ट। सो ये हमारा वर्क फ्लो मैनेजमेंट काफ़ी बेहतर हुआ है PACS के आने से।
अब बात करते हैं वर्कफ्लो प्रोसेस की। तो इमेज कैप्चर की, जैसे कि आपने कोई भी इमेज है वो कैप्चर हुई है, वह सीटी है, Ultrasound है, एमआरआई है, पेट है। तो PACS गेटवे के माध्यम से जो है क्वालिटी एश्योरेंस वर्क स्टेशन होते हैं, वेरीफाइड स्टडी इंफॉर्मेशन, जो भी स्टडी अपलोड की जाती है उसको वेरीफाई किया जाता है, स्टडी को वेरीफाई करके जो है उसको अपलोड कर दिया जाता है। इमेज स्टोरेज की बात करें तो जो करेक्ट स्टडीज़ हैं वो आर्चीव्ड हो जाती हैं for future references. Radiology review की बात करें तो इमेजेस को जो है दोबारा भी जो है देखा जा सकता है, रिव्यूड और रिपोर्टेड किया जा सकता है स्पेशलाइज्ड वर्क स्टेशन के माध्यम से। कम्युनिकेशन एंड सिक्योरिटी की बात करें तो वेब बेस्ड इंटरफेस होते हैं, यानी कि इंटरनेट से जो है ये कनेक्शन होता है वैन से जो है और via VPN। Client side software की बात करें तो एक्टिवएक्स, जावास्क्रिप्ट और जावा एपलेट इसमें जो है फर्दर सॉफ्टवेयर होते हैं। बैकअप की बात करें तो ऑटोमेटिक डुप्लीकेशन होता है, इमेजेस को कॉपी किया जाता है टू फॉर सिक्योर स्टोरेज। तो ऑटोमेटिकली जो है इसमें जो इमेजेस की जो है वो कॉपीज हो जाती हैं सिक्योर स्टोरेज करने के लिए। तो वर्क फ्लो आपको समझ में आ गया। और सबसे बड़ा बेनिफिट यह होता है कि एक पेशेंट की आपने जो है इंफॉर्मेशन जो है वो दी PACS में, और उसका जो पेशेंट का डाटा है आपके पास एक्सरे, Ultrasound, पेट या एमआरआई जो भी मोडेलिटीज़ का जो है डाटा आपको कलेक्शन करना है वो सभी आप एक ही जो है प्लेटफॉर्म पर देख सकते हैं। तो ये PACS ने आसान बनाया है, इससे काफ़ी जो है हेल्प हुई है रेडियोलॉजिस्ट को इस फील्ड में। Then बात करते हैं टेली रेडियोलॉजी की, यानी कि टीआर। जो टेली रेडियोलॉजी है उसका होता है कि उसका मतलब यह है कि पेशेंट की जो इमेजेस है वो डिफरेंट लोकेशन से जो है आप एक्सेस कर सकते हैं। पेशेंट की इमेजेस को जो है सेंड किया जाता है दूसरी लोकेशन में। पर्पस की बात करें तो जो है रेडियोलॉजिस्ट के बीच में जो है शेयर की जाती है इमेजेस को और फिजिशियंस के टू फैसिलिटेट और टू बेसिकली डिस्कस एनी जो है डिजीज़। एडवांटेज की बात करें तो शॉर्टेज ऑफ रेडियोलॉजिस्ट को देखते हुए जो है इसकी जो एडवांटेज है वह यह है कि टेली रेडियोलॉजी 24/7 जो है स्पेशलाइज्ड सर्विस में रहता है। आप जो है कभी भी जो है रिपोर्टिंग के लिए और you can say images को सेंड कर सकते हैं और आपको जो है रिपोर्टिंग मिल जाएगी टाइम पर। टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेशन की बात करें तो इसमें कम्युनिकेशन चैनल वही इंटरनेट से कनेक्शन है, टेलीफोन है, वैन है, लैन है।
सॉफ्टवेयर की बात करें तो स्पेशलाइज्ड टूल्स होते हैं इमेज को ट्रांसमिशन यानी कि भेजने के लिए। एडवांस्ड टेक्नोलॉजीज़ की बात करें तो ग्राफिक प्रोसेसिंग, वॉइस रिकॉग्निशन और इमेज कंप्रेशन के भी जो है वो काफ़ी अदर जो है सॉफ्टवेयर आ गए हैं। तो टेली रेडियोलॉजी से आप यह समझते हैं कि जो मेनली आपका जो है रिपोर्टिंग में मोस्टली काम आता है आजकल जो है ए हॉस्पिटल को बी से अगर रिपोर्टिंग करवानी है तो टेली रेडियोलॉजी के माध्यम से वो होती है और यह सफल बेसिकली PACS ने बनाया है। Now we move to topic MCQ. Question number one है हमारा, what is the main purpose of PACS in medical imaging. तो प्राइमरी पर्पस क्या है PACS का वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए हमारा manual filling, option number B हमारा digital image storage and access, या ऑप्शन नंबर सी हमारा ट्रेडिशनल फिल्म बेस्ड रिट्रीवल, या ऑप्शन नंबर डी हमारा पेशेंट ट्रांसपोर्टेशन। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि digital image storage and access. तो मेन जो प्राइमरी पर्पस था वो डिजिटल इमेज को स्टोर करने का था और एक्सेस करने का। तो राइट आंसर हमारा option number B. Question number two, which format is universally used for image storage and transfer in PACS. तो PACS में कौन से फॉर्मेट के द्वारा जो है इमेजेस को स्टोर किया जाता है और ट्रांसफ़र किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा JPEG, option number B हमारा TIFF, या ऑप्शन नंबर सी हमारा डाइकॉम, या ऑप्शन नंबर डी हमारा PDF। तो जैसा कि मैंने अभी डिस्कस किया था, जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड जो सॉफ्टवेयर है या format you can say, option number C इसका राइट आंसर है डाइकॉम। डाइकॉम व्यूअर के माध्यम से जो है हम इमेजेस को स्टोर करते हैं और ट्रांसफ़र करते हैं PACS के अंदर। Question number three, what are essential component of a PACS system. तो कौन से महत्वपूर्ण कंपोनेंट होते हैं PACS के वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए हमारा मॉनिटर, सीपीयू, कीबोर्ड, या ऑप्शन नंबर बी हमारा imaging device, network system, work station या स्टोरेज। ऑप्शन नंबर सी हमारा प्रिंटर, स्कैनर, माउस, या ऑप्शन नंबर डी हमारा एक्सरे मशीन, माइक्रोस्कोप और स्टेथोस्कोप। सो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पहला जो आपका कार्य होता है वो इमेज डिवाइस का, जो भी imaging डिवाइस है वह, देन नेटवर्क सिस्टम यानी कि जो आपकी imaging डिवाइस है उसे नेटवर्क कनेक्शन होना चाहिए, देन आपका वर्क स्टेशन है और उसके बाद आपका जो है स्टोरेज है। तो ये सभी जो है असेंशियल कंपोनेंट होते हैं PACS सिस्टम के।
Question number four, how does PACS contribute to workflow management in radiology? तो कैसे वर्क फ्लो मैनेजमेंट करता है PACS के द्वारा, कैसे होता है वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए हमारा increase manual handling, option number B है हमारा स्लो डाउन पेशेंट एग्जामिनेशंस, ये ऑप्शन नंबर सी है हमारा enhances efficiency in examination and processes, ये ऑप्शन नंबर डी हमारा रिक्वायर मोर पेपर वर्क। तो PACS के आने से जो है वो काफ़ी एफिशिएंसी में जो है वो सुधार आया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है enhances efficiency in examination and processes. Question number five, which technology is commonly used for transmission of patient images in teleradiology? तो कौन सी टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो है एक प्लेस से दूसरे प्लेस ट्रांसमिशन होती है पेशेंट की इमेजेस को टेलीरेडियोलॉजी में, वो हमें बतानी है। ऑप्शन नंबर ए हमारा Morse code, option number B हमारा smoke signals, option number C हमारा इंटरनेट वैन और लैन, या ऑप्शन नंबर डी हमारा carrier pigeons. Option number C इसका राइट आंसर है इंटरनेट के माध्यम से वैन और लैन के माध्यम से जो है इमेजेस को सेंड किया जाता है। Question number six, what is the primary advantage of teleradiology? तो प्राइमरी एडवांटेज क्या है टेली रेडियोलॉजी की, वो हमें बतानी है। ऑप्शन नंबर ए हमारा increase physical presence of radiologist, option number B हमारा रिड्यूस पेशेंट केयर, या ऑप्शन नंबर सी हमारा ओवरकम शॉर्टेज ऑफ रेडियोलॉजिस्ट, या ऑप्शन नंबर डी हमारा रेस्ट्रिक्ट्स स्पेशलिस्ट सर्विसेज। तो प्राइमरी एडवांटेज की बात करें तो जो टेली रेडियोलॉजी है उसने जो है जो रेडियोलॉजिस्ट की शॉर्टेज है उसको काफ़ी हद तक ओवरकम किया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है overcomes storage shortage of radiologist. Question number seven, which of the following is a key function of the PACS gateway? तो कौन सा हमारा जो है की फंक्शन है PACS गेटवे का, वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए हमारा printing images, option number B हमारा verifying study information, option number C हमारा पेशेंट ट्रांसपोर्टेशन, या ऑप्शन नंबर डी हमारा परफॉर्मिंग सीटी स्कैन। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि verifying study information. Study information को जो है वेरीफाई होते हैं उसके बाद ही जो है PACS पे अपलोड किया जाता है। Question number eight, what does PACS use for bidirectional transmission between workstation and archives? तो किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा carrier pigeons, option number B हमारा वेब बेस्ड इंटरफेसेस, या ऑप्शन नंबर सी हमारा स्मोक सिग्नल्स, या ऑप्शन नंबर डी हमारा टेलीग्राम्स।
तो राइट आंसर है हमारा option number B, web based interfaces, यानी कि वैन और लैन के माध्यम से जो है वो ट्रांसमिशन होता है। Question number nine, what is the role of DICOM in PACS? तो डाइकॉम का क्या रोल है वो हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए हमारा manual filling, option number B हमारा storing PDF documents, option number C हमारा standardize image storage and transfer, या ऑप्शन नंबर डी हमारा पेशेंट ट्रांसपोर्टेशन। तो जैसे कि आपने जाना अभी, डाइकॉम के माध्यम से जो है एक स्टैंडर्डाइज इमेज स्टोरेज और ट्रांसफ़र, इसमें ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। एक स्टैंडर्ड सेट किया गया है वर्ल्ड लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, कि डाइकॉम के माध्यम से जो है सेंड किया जाता है इमेजेस को और स्टोरेज किया जाता है PACS में। Question number ten, which software is commonly used for the transmission of images in teleradiology? तो कौन से सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो है इमेजेस को ट्रांसमिशन किया जाता है टेली रेडियोलॉजी में? ऑप्शन नंबर ए हमारा एक्टिवएक्स, जावास्क्रिप्ट या जावा एपलेट, या ऑप्शन नंबर बी हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, या ऑप्शन नंबर सी हमारा फोटोशॉप, या ऑप्शन नंबर डी हमारा एक्सेल। तो जैसे कि हमने अभी जाना था, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है एक्टिवएक्स, जावास्क्रिप्ट या जावा एपलेट के माध्यम से जो है इन सभी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है टेली रेडियोलॉजी में। सो, तो ये था हमारा एट्थ यूनिट के बारे में। I hope you clear out all the points. Doubts जो है अपने कमेंट करके जरूर पूछिएगा। So that's all for this video. Do subscribe if you like and thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।